जै शनी दे प्रिय भग करों मैं स्वामी राज रशी शनी पीठ मंदिर इस्ट पटे लगर नई दिल्ली से आज आके समख्ष रस्तत हूँ और आस्ट्रोलोजी में रुच्ची लगता हूँ दस वर्ष की आयू से ही मैं अपने पूज में पिता श्री गुरु रजीश रिशी जी के ने देशन में ऐस्ट्रोलोजी नियुम्रोलोजी एवं धर्म गंतों का अध्यान कर रहा हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एस्ट्रोलोजी एक साइंस है जिसके सिध्धान्तों को हमारे रिशी मुन्यों ने वर्षों की तपस्या से और रिसर्च करकर हमारे धर्म शास्तों में अंकित किया है मैं आज इनी वर्ग्यानिक सिध्धान्तों के अधार पर और आज की ग्रे नक्षत्रों की सित्यों के अधार पर आपको आपका राशीफल बताने जा रहा हूँ तो क्या कहते हैं आपके सतारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है, यह सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहे हैं, आज कर आशिक करें प्रिये बग करो, आज मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाता हूँ, कि पिछले एक साल में जो हमने आप से जो प्यार पाया है, जो आपने अपने स्ने और आशिरवाद हमें दिया है, जिस कारण आज हम 50,000 सब्सक्राइबर्स हैं, सीधे 10,000,000 सब्सक्राइबर्स की जो आक भुग करणा है, उसको पाग कर चुके हैं, उसके लिए मैं आप सभी को तहे दिल से शुक्रिया करता में प्रियवग करूँ, ऐसे ही आप सभी हमें अपना प्यार देते रहें, और हमारी वीडियोस को पसंद करते रहें, यही हमारी आशिया है, जिन भी मगकंड़ों ने हम हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे मेना अगलोध है कि वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे हर लेटेस वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो उन तक सबसे पहले पहुंच सका हमारी इस वीडियो को लाइक करें उसको शेयर करें उस पर अपना नाम लिखके कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मैं आशा करता हूँ कि आप भारी से भारी सक्या में अपना कमेंट्स के मात्यम से हमें प्यार इस वीडियो को अवश्य ही देखें आज 11 नवेंबर 2019 दिन सोंबार कारतेक मास का शुक्लबख शल रहा है और आज चतुर दशी तिथी शाम 6 बच के 2 मिनट तक रहेगी और उसके पश्चात 19 तिथी लग जाएगी आज अभीजीत मूरत दोपेर 11 बच के 44 मिनट से लेकर 12 बच के 26 मिनट तक रहेगा इस दोरान आप किसी भी शुबकारे को शिवात करने से आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी आज रहुकाल सुबह 8 बच के 4 मिनट से लेकर 9 बच के 25 मिनट तक रहेगा इस दोरान आप किसी भी शुबकारे को करने से परहेश करेगा अब मैं आपको बताने जारा हूँ कि मकर यानि कि कैप्रिकॉन राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा वितेगा आज अपने भाईयों की साहता मिलने से आप हर मुश्किल का सामना करने में सक्षम हो जाएंगे आज आपके बल का सामना कोई भी नहीं कर पाएगा और विशेश तोर पर सेना में कारेर जवानों को आज अपने शौरे का प्रदर्शन करने का मौका प्राप्थ हो सकता है रेसलिंग कुष्टी इत्यादी खेलों में भाग लेने वाले लिखे लाड़ी आज अपने प्रतिबंद्यों को दूल चटा कर विजई होंगे आज आपकी इमानदारी का गुणगान लोग करते नहीं ठकेंगे और समाज में आपके मान समान में भी इजाफा होगा परन्तु आज आपके पिता जी को अपने बिजनस में लॉस उठाना पड़ सकता है आज आज आप किसी को भी उधार देने से परेश करें वरना वे आपका धन कभी भी नहीं लोटाईए आज बंदर का स्टाचू घर में लाकर लखने से आपको शुपल प्राप्त होंगे मकरा शिवानू अगर आप अपने आपको अनलकी महसूस करते हैं और आपका भार्गिन आपको बारबर धोका दे जाता है तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण पतिश्चित पढ़ने की अंगूटी अवश्य ही धारण करनी चाहिए यदि आप स्वयन गुरु रजी शिशी जी द्वारा अभी मंत्र अंगूटियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दियोए नंबरों पर हमें संपर कर सकते हैं किसी भी रजनों की अंगूटी को खरीदने से पूर आपको अपनी कुंडली का अध्यर किसी योग के एस्ट्रोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हम से जोतिश परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर कर सकते हैं अगर आप मेंसे कोई भी व्यक्ति असली सर्टिफाइट पन्ना, रूबी, नीलम, पुकराज, हीरा या किसी भी रजनी की अंगूठी को स्वयम बनाकर मंत्र सिद्ध करके पहनना चाहता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक्स पर जाकर आप आप इन रत्नों को अपने घर पर बैटे ही मंगवा सकते हैं आज का आपका राशिका देखते हुए मैं आप तो तीन स्टार देता हूँ इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पूर मैं आपसे कहना चाहूंगा कि यदि आपका या आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है एक्जान में अच्छे नंबर नहीं आ पा रहे है या नौकरी मिलने में समस्या हो रही है या नौकरी तो मिल गई है पर प्रम ह्अति हैं आपके पर धंगी कमी वनी रहती है या आपका सभास अच्छा नहीं रहता अप हर समय बेमार रहते हैं या आपके बच्चे बेमार रहते हैं या अन्हें ऐसी किसी भी समझ्या से आप ऐब तो क्यों आप इमयरा इस आत्ति हैं like that इतरशिस जिस्व आप हमारी वै लट्चों के लिए एक लखी नाम जानने के लिए अपने व्यापार के लिए एक भागेशाली नाम जानने के लिए जिससे कि आप दिन दुनी राच्चोगनी प्रगती करें आप मुझसे संपर्ग कर सकते हैं जिसके लिए आपको एक छोटी सी पीज जरूर देनी होगी जिसक कर्म के काम जैसे की यग्यों मायग्यों के आयोजन के लिए प्रशा देव लगगर के वित्रण के लिए किया जाता है आपके द्वारा दी गई इसी पीस में से हम अगले दें प्रमुक रूप से आपके नाम से आपके लिए पूजा हवश्य करते हैं अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ वोचमतकारियोपाई जिसे करने से यदि आप या आपका कोई सगा संबंदी बहुत दिनों से बीमार पड़ा हुआ हैं तो जल से जल वेस्वस्थ होकर अपने कारों में जुट पाएंगे आज स्वास्तिलाभेतू आटे में काले तिल एवन सरसो का तिल मिलाकर एक मोटी रोटी बनाएं और उसे जो भी व्यक्ति असवस्थ हैं उसके उपर से 7 बार उतारकर बहुत को खिला दें ये क्रिया करते हुए ईश्मर्ज से रोगी को शीग स्विस्थ करने की प्राथना करते हैं यदि आज आप शद्धा पूर्वक इस उपाई को करते हैं तो जल से जल जो रोगी व्रक्ति है बे स्वस्थ हो जाएंगे और अपने कारों में जुट पाएंगे कुछ काम नहीं हुआ फिर अचानव एधर एक प्लाइन देश में गुरुजी का बैनार देखके हम इधर आया था हम नाग पहिना आएं पहिनने के बाद हमको पहले से बहुत ही अच्छा काम हो रहा है है और लोगों भी हम बना चाहता है जे आप लोगा कोछ पॉब्लम पूरुजी का पास आये बुरुजी आप लोगा पॉब्लम सट अप करेंगे क्या आपके बच्चे का मन पढ़ाई लिखाई में नहीं लग रहा क्या आपका बच्चा होमवक करने के बजाए टीवी सीरियल देख करके बिगड़ रहा है क्या आपका बच्चा किसी बुरी संगत में पढ़कर बिगड़ गया है तो आज ही 133 देशों में प्रसित शनी मंदिर वाले परम पूज्य गुरू रजनीश रिशी जी से अपनी सभी समस्याओं का समधान जानिए अधिक जानकारी के लिए संपर्ख करें अधिक जानकारी का समस्याओं के लिए समस्दाजय जाख करें एंधिक एंधिक जानकारी के लिए बाऋत स हुआख समस्याओं है SH массषन पिल्णं का समस्याओं क्या इंचब औरम झाफ एंह मुआ़दं झाल झाल